जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज हमारी Himachal police daily mix GK की क्लास फाइव है। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे टॉप 15 प्लस क्वेश्चन जो कि आपके Himachal_Police एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इससे पहले की क्लासेस अगर आपने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाके आप उन क्लासेस को देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट हो चुका है जो कि रहेगा एक साल के लिए और कवर करवाता है आपके आने वाले सभी अपकमिंग स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जामों को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। सो जल्दी से जल्दी 100% श्योर सक्सेस के लिए आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, भूतनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? Where is the Bhutnath temple located? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसी साल जो, अ, अ, सॉरी 2020 में जो हमारा पटवारी का एग्ज़ाम हुआ था उसमें हमारा ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और भूतनाथ मंदिर जो है ये हमारा स्थित है डिस्ट्रिक्ट मंडी, और डिस्ट्रिक्ट मंडी जो है उसकी सीमा लगती है मोस्टली डिस्ट्रिक्ट Kangra से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Himachal_Pradesh की प्रथम विधानसभा में कितने सदस्य थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। How many members were there in the first assembly of Himachal Pradesh? जो प्रथम विधानसभा हुई थी Himachal_Pradesh में उस टाइम के जो टोटल मेंबर थे तब थे 36, और वर्तमान की बात करते हैं तो 68 जो हैं वो हमारे टोटल विधानसभा के सदस्य होते हैं। और उसके बाद बात करते हैं तो 4 सीटें जो हैं वो हमारी लोकसभा की हैं और 3 सीटें जो हैं हिमाचल में वो राज्यसभा की हैं। नेक्स्ट वन है, Himachal_Pradesh के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? Which district of Himachal Pradesh receive the least rainfall? ऐसा कौन सा स्थान है Himachal_Pradesh का जहां पर सबसे कम मात्रा में वर्षा होती है? तो उस स्थान का नाम है लाहौल स्पीति। काफ़ी ठंडा स्थान है ये, और लाहौल स्पीति का जो एक, अ, स्पीति नामक एक जगह है वहाँ पे, वहाँ पे सबसे कम मात्रा में वर्षा होती है पूरे Himachal_Pradesh में। नेक्स्ट वन है, शिमला किस वर्ष Himachal_Pradesh की राजधानी बनी? In Shimla become the capital of Himachal Pradesh. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस सीरीज में आपके लिए। तो शिमला को हिमाचल की राजधानी बनाया गया था 1966 में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायस परमार वानिकी एवं उद्यान विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो जो हमारी बायस परमार यूनिवर्सिटी है, अ, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है थोड़ी सी, जो हमारी बाय, बायस परमार यूनिवर्सिटी है, अ, फॉरेस्ट और हॉर्टिकल्चर यूनिवर्सिटी, ये हमारी पड़ती है नौणी में, जो कि है हमारा डिस्ट्रिक्ट सोलन में। बायस परमार से आपको याद रखना है, इनको हिमाचल का निर्माता भी बोला जाता है और हिमाचल के पहले मुख्यमंत्री भी हमारे बायस परमार ही थे।
नेक्स्ट वन है, चंबा के मिंजर मेले में किस देवता की पूजा की जाती है? Which god is worship in the Minjar fair of Chamba? काफ़ी फ़ेमस है इंटरनेशनल आप हमें सॉरी इंटरनेशनल मेला जो है वो हिमाचल में ये मनाया जाता है, पूरे भारतवर्ष में ये फ़ेमस है। और चंबा का मिंजर मेला जो है वहाँ पे वरुण देवता की पूजा की जाती है। नेक्स्ट वन है, भारत की पहली रेल अठारह सौ तिरपन में कहाँ से कहाँ चली थी? हिस्ट्री का क्वेश्चन है, ऑल इंडिया का। तो where was the first railway in India 1853? तो ये चली थी मुंबई से थाने तक चली थी। और उसकी अगर टोटल किलोमीटर की लंबाई की बात करें तो वो थी हमारी 34 किलोमीटर। नेक्स्ट वन है, हिमाचल के कौन से स्थान को लिटिल लहासा के नाम से जाना जाता है? तो निकनेम से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है। Which place of Himachal is known as little Lhasa? तो लिटिल लहासा के नाम से जाना जाता है हमारे धर्मशाला को। और धर्मशाला में ही हमारे एक प्रसिद्ध व्यक्ति रहते हैं जिनका नाम है दलाई लामा, जो कि मैक्लोडगंज में रहते हैं। और उनके रियल नाम की बात करें तो तेंजिन ग्यात्सो उनका रियल नेम है, जो कि दलाई लामा के हेड उनको बोला जाता है। और 1989 में जो है उन्हें शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो आपको यहाँ से याद रखना है, धर्मशाला में हमारा मैक्लोडगंज है, वहाँ पे हमारे दलाई लामा रहते हैं। उनका जो ओरिजिनल नेम है, रियल नेम है, उनका नाम है तेंजिन ग्यात्सो, जिनको कि 1989 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट वन है, शिमला नगर निगम की स्थापना किस वर्ष हुई थी? In which year Shimla municipal corporation was the establish? तो शिमला नगर निगम की स्थापना हुई थी 1852 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो का। नेक्स्ट वन है, प्राचीन मीनाक पर्वत को किस नाम से जाना जाता था? तो ये भी हमारा एचपी पटवारी से पूछा गया क्वेश्चन है। और जो हमारा मीनाक पर्वत है उसको पहले जो है वो शिवालिक पर्वत के नाम से जाना जाता था। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि धौलाधार पर्वत को किस नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? In which year Himachal Pradesh university was established? तो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय बना था, अस्तित्व में आया था 1970 में, और 1970 में ही एचपी हाईकोर्ट की स्थापना की गई थी, जो कि हमारा प्रेजेंट है शिमला में। और वर्तमान के न्यायाधीश की बात करते हैं तो उनका नाम है K L Narayan Swami. Next one है, अदरक उत्पादन में हिमाचल का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? Which district of Himachal rank first in the ginger production? So पूरे हिमाचल में डिस्ट्रिक्ट सिरमौर जो है जहाँ पे सबसे ज़्यादा अदरक का उत्पादन किया जाता है। और पूरे भारत की बात करें तो भारत में हमारा हिमाचल जो है दूसरे नंबर पे आता है अदरक के उत्पादन में। नेक्स्ट वन है शोभा सिंह आर्ट गैलरी हिमाचल में कहाँ पर स्थित है? तो शोभा सिंह आर्ट गैलरी जो है ये हमारी स्थित है अंद्रेटा, जो कि पड़ता है तहसील Palampur और डिस्ट्रिक्ट Kangra में। ऑप्शन के ऊपर मोस्टली आपने डिपेंड करना है, अगर डिस्ट्रिक्ट पूछा गया है तब Kangra आएगा, तहसील पूछी है तो Palampur आ सकती है, और अगर आपके पास डायरेक्ट लोकेशन है तो ये पंचरुखी नामक स्थान के साथ में है अंद्रेटा, वहाँ पे है Shobha Singh art gallery. Next one है लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, हिमाचल का शोक किस नदी को जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिमाचल का शोक जो है वो जाना जाता है स्वान नदी को, और स्वान नदी की बात करें तो काफ़ी हिमाचल में बहने वाली काफ़ी फेमस के नाम से जानते हैं, और ये हमारी बहती है डिस्ट्रिक्ट ऊना के पास में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सारे के सारे आपको याद रखने हैं। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, आप हमारा व्हाट्सएप Group ज़रूर ज्वाइन करें, इसमें आपको डे टू डे के करंट अफेयर और साथ में स्टडी मटेरियल और जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। आप हमारा Himachal_Police का एडवांस बैच भी स्टार्ट कर सकते हैं, जो कि आपके लिए रहेगा जॉब मिशन 2021। तो जल्दी से जल्दी आप अपना एडवांस बैच स्टार्ट करें Vijaypath Defence Education में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।